सुबह की सेर हमारे लिए बहुत उप्योगी हैं हमें हर सुबह चलना चाहिए और एक पुरानी कहावत है कि जल्दी सोना और जल्दी उठना यानि समय पर सोना और समय पर उठना एक आदमी को स्वास्थ धनी और बुद्धिमान बनाता है मुझे सुबह जल्दी उठने और पिछले पांस सालों से सुबह की लंबी सेर करने की आदत है यह हलका और फाइदेबंद व्याम है और सारिक फिटनेस के लिए सबसे अच्छा है सुबह की हवा को ताजा और शुद होती है सरीर और फेपड़ों के लिए फाइदेमंद होती है कहा जाता है कि उगते सुरज की शुरुआती के लिए स्वस्ते ताउचा के लिए अच्छी होती है मोर्निंग वोप और डोक्टर सुबह में अपने मरीजों को एक अच्छा स्वास्त और उर्जा की ताज़गी पाने के लिए सलहा देते हैं मेरे घर से लगवग 500 मीटर की दूरी पर एक बड़ा पार्क है मैं अपने पड़ोसी के साथ हर दिन यहां आती हूँ हम सर्दियों में टहलते हैं और गर्मियों में आसानी से चलते हैं रास्ते में हम अनले लोगों से मिलते हैं जिने हम अब जानने लगे हैं पार्क के और भड़ोए हम अभिवादन का आदान परदान करते हैं और आगे बढ़ते हैं सब बहुत कम होता है कि मैं सुबह सहर पर जाना भूलती हूं आम तोर पर लोग सुबह की सहर के लिए नहीं जाते हैं उन्हें सोना पसंद है लेकिन उन्हें सुबह टहलने के आदत विक्सित करनी चाहिए पत्यों की पंखुडियों पर ओस गिरती है घास और फूल सुबह छो हमेशा की तरह शुखाद होती हैं हम पार्क के परिपत्र पत्पर चलते हैं तीन पूर्ण दोर के बाद हम खुद को घास पर गिरने देते हैं और खुसी से नीचे की और गोलाकार चक्र लगाते हैं कुछ छोटे बच्चों को गेंदों से खेलते हुए देखा जाता है एक स किरिक तवसा को कम करने के लिए तेजगती से चलते हैं जब हम विस्राम करने के लिए लेटते हैं माकास में सूरज देखते हैं उगते सूरज और रंगों के त्वरित परिवर्तन की दरस्टी मनोरम होती है सुबह की सहर मुझे दिन बर तरोताजा और उर जवान बनाए परा है सुबह की सहर तनाओ को दूर करने के लिए बहुत सायक है धन्यवाद